आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमें दे रखा है ecosystem is interaction of, हमें चार ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं। पहला है लिविंग वन, दूसरा है biotic and with abiotic ones, तीसरा है non living things and the last is the all of the above. देखिए पर्टिकुलरली बात हम किसकी कर रहे हैं, Ecosystem की। Ecosystem के हम डिस्कशन के लिए हमें क्या करने पड़ेंगे, कुछ एग्जाम्पल कंसीडर करने पड़ेंगे। जैसे कि, जैसे कि मैं कह सकता हूँ फॉरेस्ट। अब देखिए फॉरेस्ट को हम क्यों एग्जाम्पल ले रहे हैं, क्योंकि फॉरेस्ट एक तरीके का क्या है, Ecosystem का एग्जाम्पल है। क्यों? क्योंकि इसमें लिविंग बींग्स भी रहते हैं और इसमें लिविंग बींग्स के साथ साथ कुछ नॉन लिविंग थिंग भी रहती हैं, और ये दोनों चीज क्या करती हैं, आपस में इंटरेक्शन करती हैं। जैसे कि देखिए लिविंग बींग्स को क्या कहा जाता है, लिविंग बींग्स को कहा जाता है बायोटिक, इन्हें बायोटिक कहा जाता है। और वहीं बात करें नॉन लिविंग की, इन्हें कहा जाता है एबायोटिक। ठीक है, देखिए अगर बात हम करें किसी पर्टिकुलरली किसी, किसी पर्टिकुलरली लिविंग बींग की हम बात करते हैं, तो लिविंग बींग क्या है, देखिए लिविंग बींग और नॉन लिविंग बींग किस तरीके से इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि लिविंग बींग एयर पे डिपेंड रहता है पर्टिकुलरली ब्रीथ के लिए, बिल्कुल सही बात है। और एयर क्या है, एयर एक तरीके का नॉन लिविंग थिंग है। या हम एग्जांपल ले सकते हैं सनलाइट का। सनलाइट क्या है, देखिए सनलाइट पे डिपेंड रहता है पर्टिकुलर कोई भी अगर लिविंग बींग होता है, और सनलाइट क्या है, सनलाइट एक तरीके का अगेन नॉन लिविंग है। तो इस तरीके से दो लिविंग बींग और नॉन लिविंग बींग के इंटरेक्शन को हम क्या कहते हैं, Ecosystem कहते हैं। वहीं लिविंग बींग क्या होते हैं, लिविंग बींग को हम कहते हैं बायोटिक, और नॉन लिविंग को हम क्या कहते हैं, नॉन लिविंग को हम कहते हैं क्या, एबायोटिक। तो बात करें अपने राइट आंसर की, हमारा राइट आंसर है option number B, that is a biotic with the abiotic one. यही हमारा क्या निकला है यहाँ पे, राइट आंसर निकला है। चलिए जरा और ऑप्शन भी जरा अपने चेक कर लेते हैं। और ऑप्शन है लिविंग वन, नहीं, ये हमारा आंसर नहीं होगा। नॉन लिविंग थिंग नहीं, ये भी आधा आंसर है, और ऑल ऑफ द अबव भी नहीं हो सकता। सो हमारा right answer option number B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।